हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर विल स्टडी में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास सिक्स की सब्जेक्ट है हमारे पास महान व्यक्तित्व और उसका पाठ है सत्रह। पाठ का नाम है कबीर और उनके गुरु रामानंद। तो आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में इस चैप्टर का फुल सॉल्यूशन कराऊंगी। देखो, सबसे पहले हमारे पास है अभ्यास, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो देखो, प्रश्न नंबर वन है हमारे पास, कबीर बाह्य आम्बंडकर किसे कहते थे? तो उत्तर में लिखेंगे, कबीर मस्जिदों की नमाज पढ़ने, मंदिरों में माला जपने, मूर्ति पूजा करने, रोजे और उपवास रखने को बाह्य आडंबर कहते थे। प्रश्न नंबर दो है, कबीर ने अपने उपदेशों में किन बातों पर बल दिया? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, कबीर ने अपने उपदेशों में समाज में फैली बुराइयों का कड़ा विरोध किया और आदर्श समाज की स्थापना पर बल दिया। प्रश्न नंबर तीन है, सही कथन के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। तो देखो, का है कबीर की शिक्षा दीक्षा काशी में हुई, ये बात गलत है। खा है निंदा करने वाले लोगों को कबीर अपना हितैषी समझते थे, ये सही है। गा है कबीर की वाणी को साखी शब्द रमैनी तीनों तीन रूपों में लिखा गया है, ये सही है। घा है रामानंद ने संस्कृत में अनेक ग्रंथों की रचना की, ये सही है। उसके बाद है प्रश्न नंबर चार, सही विकल्प चुनकर लिखिए। कबीर की दृष्टि में गुरु का स्थान क्या था? माता पिता के समान है या भगवान के समान है या भगवान से बढ़कर है? तो उत्तर में लिखेंगे, कबीर की दृष्टि में गुरु का स्थान भगवान से बढ़कर है। अगला प्रश्न है पांचवा, रामानंद के व्यक्तित्व की विशेषताओं के बारे में लिखिए। तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, रामानंद का जन्म प्रयाग में हुआ था। बचपन से ही इनकी रुचि पूजा पाठ में थी। रामानंद की प्रारंभिक शिक्षा प्रयाग में हुई थी। रामानंद प्रखर बुद्धि के बालक थे। रामानंद को जाति पाति का भेदभाव पसंद नहीं था। उन्होंने धर्मशास्त्रों का ज्ञान काशी में प्राप्त किया। उन्होंने काशी प्रवास के दौरान गुरु राघवानंद से दीक्षा ली। रामानंद ने समाज में फैली ऊंच नीच, छुआछूत, जाति पाति के भेदभाव को दूर करने का भरकर प्रयास किया। उन्होंने एक नए मार्ग की शुरुआत की जिसे भक्ति मार्ग की संज्ञा दी गई। रामानंद संस्कृत के विद्वान थे और संस्कृत में उन्होंने अनेक ग्रंथों की रचना की। वे हिंदी भाषा के प्रबल समर्थक थे। उनका मानना था कि हिंदी भाषा के माध्यम से संपूर्ण भारत के एक सूत्र में पिरोया जा सकता है। ये कबीर के गुरु थे। लगभग 112 वर्ष की आयु में 1412 ईस्वी में रामानंद का निधन हो गया।
अगला प्रश्न है हमारे पास, प्रश्न नंबर छः, रामानंद जी का दर्शन किस नाम से जाना जाता है और उसकी विशेषता क्या है? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, रामानंद जी का दर्शन भक्ति मार्ग के नाम से जाना जाता है। इस मार्ग की विशेषता यह है कि इस मार्ग द्वारा भक्ति के द्वार धनी, निर्धन, पुरुष, नारी सबके लिए खोल दिए। धीरे धीरे भक्ति मार्ग का प्रचार प्रसार इतना बढ़ गया कि इसे बौद्ध धर्म के आंदोलन से बढ़कर बताया गया। इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त हो चुका है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू चैप्टर के साथ। धन्यवाद।